नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि cor 3D capsule का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, cor 3D capsule को कैसे लेना चाहिए और cor 3D capsule की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि cor 3D capsule के अंदर कौन-कौन से विटामिन्स और मिनरल्स कितनी मात्रा में मौजूद होते हैं और उनके क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। cor 3D capsule एक मल्टीविटामिन हेल्थ सप्लीमेंट है। विटामिन्स हमारे शरीर की ग्रोथ और शरीर के ओवरऑल स्वास्थ्य को अच्छा बनाए रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए प्रतिदिन पर्याप्त मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स का सेवन करना ज़रूरी होता है। शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी होने पर शरीर में कमजोरी होना, शरीर में थकान रहना, शरीर की इम्यूनिटी का कमज़ोर होना और बार-बार बीमार पड़ना आदि स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी होने पर हो सकती है। cor 3D capsule शरीर में कमजोरी की समस्या को दूर करता है और शरीर में एनर्जी के लेवल को बढ़ाता है। इसके अलावा cor 3D capsule शरीर के नाखूनों, बालों और त्वचा को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। cor 3D capsule त्वचा पर बढ़ती उम्र के दुष्प्रभावों को कम करता है और त्वचा को जवान बनाए रखने में मदद करता है। cor 3D capsule शरीर की इम्यूनिटी को मजबूत बनाता है और शरीर की रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ावा देता है। cor 3D capsule आंखों की रोशनी को बेहतर बनाए रखने में मदद करता है और मोतियाबिंद व उम्र से संबंधित आंखों की बीमारियां होने के जोखिम को कम करता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि cor 3D capsule के अंदर कौन-कौन से विटामिन्स कितनी मात्रा में मौजूद होते हैं और उनके क्या हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। cor 3D capsule के अंदर डोकोसाहेक्सैनोइक एसिड 200 mg मौजूद होता है। डोकोसाहेक्सैनोइक एसिड को डीएचए के नाम से भी जाना जाता है। डीएचए आंखों को स्वस्थ बनाए रखता है और उम्र बढ़ने के दौरान आंखों को कमजोर होने से रोकता है। इसके अलावा ब्रेन के विकास और याददाश्त को अच्छा बनाए रखने के लिए भी डीएचए बहुत ही ज़रूरी होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं में बच्चे के ब्रेन और आंखों की ग्रोथ के लिए भी डीएचए ज़रूरी होता है। डीएचए शरीर के जोड़ों और शरीर के इम्यून सिस्टम को स्वस्थ बनाए रखता है और चेहरे की चमक को बढ़ावा देता है। cor 3D capsule के अंदर फॉलिक एसिड 5 mg मौजूद होता है। फॉलिक एसिड शरीर में नई रेड ब्लड सेल्स को बनाने में मदद करता है। रेड ब्लड सेल्स पूरे शरीर में ऑक्सीजन को ले जाती हैं। यदि शरीर में रेड ब्लड सेल्स पर्याप्त मात्रा में नहीं बनती है तो शरीर में खून की कमी हो सकती है। फॉलिक एसिड शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है इसके अलावा जिन व्यक्तियों में फॉलिक एसिड की कमी होती है, उन व्यक्तियों में डिप्रेशन होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए भी फॉलिक एसिड को लेना बहुत ज़रूरी होता है। इससे होने वाले बच्चे का विकास अच्छी तरह से होता है और फॉलिक एसिड कई जन्मजात रोगों से बचाव करता है। प्रेग्नेंट महिलाओं में फॉलिक एसिड की कमी होने पर होने वाले बच्चे में न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स जैसे स्पाइना बाइफिडा और एनएनसेफली हो सकता है। कोर थ्री कैप्सूल के अंदर मेकोबालामिन 1500 माइक्रोग्राम मौजूद होता है। विटामिन बी ट्वेल्व को मेकोबालामिन के नाम से भी जाना जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व शरीर की नसों और ब्लड सेल्स को स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होने पर शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होने पर हाथों व पैरों में सुनपन होना, हाथों व पैरों में सुई चुभने जैसी संवेदना होना, शरीर की नसों में दर्द व शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी व थकान रहने की समस्या हो सकती है। कोर थ्री कैप्सूल के अंदर पायरिडोक्सिन एक पॉइंट पाँच एम जी मौजूद होता है। पायरिडोक्सिन को विटामिन बी सिक्स के नाम से भी जाना जाता है। पायरिडोक्सिन शरीर में हीमोग्लोबिन के लेवल को बढ़ावा देता है और शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है। इसके अलावा पायरिडोक्सिन प्रेग्नेंट महिलाओं में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और जी मिचलाना आदि समस्याओं को भी दूर करता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि कोर थ्री कैप्सूल का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है और किन व्यक्तियों को डॉक्टर कोर थ्री कैप्सूल को लेने की सलाह दे सकते हैं। कोर थ्री कैप्सूल का उपयोग शरीर के ओवरऑल स्वास्थ्य को अच्छा बनाए रखने के लिए, शरीर में खून की कमी होने पर, आंखों की कमजोरी को दूर करने के लिए, न्यूरोपैथिक दर्द यानी नसों का दर्द होने पर, डायबिटिक न्यूरोपैथी होने पर, शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी को पूरा करने के लिए, शरीर में एनर्जी व स्टैमिना को बढ़ाने के लिए, शरीर में थकान व कमजोरी की समस्या होने पर और शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए डॉक्टर कोर थ्री कैप्सूल को लेने की सलाह दे सकते हैं। ज़्यादा एक्सरसाइज करने वाले व्यक्तियों और जिम जाने वाले व्यक्तियों को नॉर्मल इंसान से थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स की आवश्यकता होती है। इसलिए ज़्यादा एक्सरसाइज करने वाले व्यक्तियों या जिम जाने वाले व्यक्ति भी विटामिन्स और मिनरल्स की कमी को पूरा करने के लिए कोर थ्री कैप्सूल को ले सकते हैं। जो व्यक्ति बाहर का खाना ज़्यादा खाते हैं, ऐसे व्यक्तियों में न्यूट्रिशन की कमी बहुत जल्दी होती है। इसलिए बाहर का खाना खाने वाले व्यक्तियों को भी डॉक्टर कोर थ्री कैप्सूल को लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा प्रेग्नेंट महिलाओं, स्तनपान करा रही महिलाओं और ज़्यादा उम्र के व्यक्तियों को भी न्यूट्रिशन की आवश्यकता अधिक होती है। इसलिए ऐसे व्यक्तियों में न्यूट्रिशन की कमी को पूरा करने के लिए भी डॉक्टर cor 3d capsule को लेने की सलाह दे सकते हैं। कोई बीमारी की रिकवरी प्रोसेस को तेज करने के लिए और ज़्यादा लंबे समय तक बीमार रहने की वजह से यदि आपके शरीर में कमजोरी आ गई है तो ऐसी कंडीशन में शरीर की कमजोरी को दूर करने के लिए भी डॉक्टर cor 3d capsule को लेने की सलाह दे सकते हैं। डायबिटीज यानी शुगर से पीड़ित व्यक्तियों में भी न्यूट्रिशन की कमी बहुत जल्दी होती है, इसलिए शुगर से पीड़ित व्यक्तियों में न्यूट्रिशन की कमी को पूरा करने के लिए भी डॉक्टर cor 3d capsule को लेने की सलाह दे सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति की पेट या आंतों की कोई सर्जरी हुई है तो ऐसे व्यक्तियों में भी न्यूट्रिशन की कमी हो सकती है। इसके अलावा जो व्यक्ति शराब का सेवन ज्यादा करते हैं, ऐसे व्यक्तियों में भी न्यूट्रिशन की कमी बहुत जल्दी होती है, इसलिए शराब का ज्यादा सेवन करने वाले व्यक्तियों को भी डॉक्टर cor 3d capsule को लेने की सलाह दे सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि cor 3d capsule को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज़्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर cor 3d capsule को दिन में केवल एक ही बार और खाना खाने के बाद लेने की सलाह देते हैं। cor 3d capsule को सुबह या दोपहर के समय खाना खाने के बाद लेना ज़्यादा अच्छा होता है। cor 3d capsule को आप हल्के गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। ज़्यादा ठंडे पानी के साथ cor 3d capsule को न ले, क्योंकि ज़्यादा ठंडे पानी के साथ cor 3d capsule को लेने से पेट के अंदर दवा का अवशोषण कम हो जाएगा, जिसकी वजह से cor 3d capsule की प्रभावशीलता भी कम हो सकती है। cor 3d capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको cor 3d capsule को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। cor 3d capsule को कितने दिन तक लेना चाहिए, यह कोई फिक्स नहीं होता है, क्योंकि cor 3d capsule एक हेल्थ सप्लीमेंट है। अगर आपकी डाइट में न्यूट्रिशन की कमी है तो आप cor 3d capsule को तब तक ले सकते हैं जब तक आपकी डाइट से न्यूट्रिशन की कमी पूरी न हो जाए। आप अपने शरीर में न्यूट्रिशन की कमी को कच्चे फलों, सब्जियों, सलाद, दूध, दही, काजू, बादाम व अन्य ड्राई फ्रूट्स का सेवन पर्याप्त मात्रा में करके भी कर सकते हैं। यदि आपके डॉक्टर ने cor 3d capsule को लेने की सलाह दी है तो आपको cor 3d capsule को डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो वैसे cor 3d capsule एक बहुत ही सुरक्षित दवा है और ज़्यादातर व्यक्तियों में cor 3d capsule की वजह से कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में cor 3d capsule की वजह से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आने का मन होना, मुंह का स्वाद खराब होना, पेट दर्द होना, दस्त होना या कब्ज होना आदि side effects cor 3d capsule की वजह से हो सकते हैं। cor 3d capsule की वजह से ये साइड इफ़ेक्ट्स सभी व्यक्तियों में नहीं होते हैं, केवल कुछ परसेंट व्यक्तियों में इन साइड इफ़ेक्ट्स को नोटिस किया गया है। cor 3d capsule को रिकमेंडेड डोज से ज़्यादा डोज में लेने पर cor 3d capsule की वजह से साइड इफ़ेक्ट्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसलिए आपको cor 3d capsule को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि cor 3d capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। मल्टीविटामिन कैप्सूल या टैबलेट प्राकृतिक खाद्य पदार्थों जैसे कच्चे फलों या सब्जियों से मिलने वाले विटामिन्स और मिनरल्स की बराबरी नहीं कर सकते हैं। मल्टीविटामिन कैप्सूल या टैबलेट को तभी लेना चाहिए जब बहुत ही ज़रूरी हो या डॉक्टर ने मल्टीविटामिन कैप्सूल या टैबलेट को लेने की सलाह दी हो। cor 3d capsule का डॉक्टर की सलाह के बिना लंबे समय तक सेवन स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। कुछ व्यक्ति पूछते हैं कि क्या cor 3d capsule वजन को बढ़ाता है या नहीं। cor 3d capsule एक मल्टीविटामिन कैप्सूल है जो आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद करता है। विटामिन्स न तो वजन को बढ़ाते हैं और न ही वजन को घटाते हैं, इसलिए cor 3d capsule आपके शरीर के वजन को नहीं बढ़ाता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका cor 3d capsule से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।